पॉपुलर शो अनुपमा में इस एक्टर को कोरोना पॉजिटिव आया है। जी हाँ, आज सुबह ही ये खबर आई कि किस तरीके से इस पॉपुलर एक्टर को कोविड पॉजिटिव आया है, जिसके बाद सेट पर सभी का कोरोना टेस्ट करवाया गया, सेलिब्रिटी से लेकर क्रू तक का, और उसी के बाद शूटिंग भी रोक दी गई। जी हाँ, शूटिंग रोकने के बाद सभी ने अपने टेस्ट करवाए और अब तक रिजल्ट आना बाकी है। जी हाँ, एक न्यूज़ पोर्टल की खबर माने तो अनुपमा में पारस कलनावत यानी रूपाली गांगुली के बेटे का रोल प्ले करने वाले समीर शाह को कोरोना पॉजिटिव आया है। जी हाँ, जिसके बाद सारे ही प्रिकॉशंस के मेजर्स लिए गए, सबका कोरोना टेस्ट करवाया गया और अभी पारस ने सबको ये मैसेज दिया है कि उनकी तबीयत ठीक है। जी हाँ, इसके पहले राजन शाही के ये रिश्ता क्या कहलाता है शो में सचिन त्यागी, स्वाति चिटनिस और समीर ओनकार को कोरोना पॉजिटिव हुआ था, जिसके बाद पूरी तरीके से प्रॉपर मेडिकेशन और सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए उनको वहां पर से लीव दी गई और सेट पर सभी चीज़ों का ध्यान रखकर शूटिंग फिर से शुरू की गई। अब ये हम उम्मीद करेंगे कि अनुपमा के सेट पर सबका टेस्ट नेगेटिव आए और फिर एक बार इस पॉपुलर शो की शूटिंग शुरू हो जाए। और हम पारस कलनावत के लिए भी ये प्रे करेंगे कि वो जल्दी से इस कोविड से बाहर आए और उनका टेस्ट नेगेटिव आए। क्या कहना है आपका हमारी इस खबर को लेकर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल FIFAFOOZ TV को फॉलो करना।